नानेक दिव यूनिवेस्टी अमरे सर्वलों कंड़क्ट कीते जा रहे बीएड एंटरस्ट टेस्ट लेई एग्जामी नी कैंडिडेट लेई कुछ इंस्ट्रक्शन ने जनने एग्जाम वेच बैठना है ज़त तक एंस्ट्रक्शन क्लियर नहीं है तो पॉसिबिल्टी है प पैली इंस्ट्रक्शन ज्यादा महत्तव इस दा इसली नहीं है मैं दिखार यहां तुसी पढ़ना चौन्दे पढ़ सकते हो क्योंकि इस विच्छे लिख्या है कि कैंडिडेट दी एलिजिबिल्टी लिए खुद जुम्मेबार है दाखला प्रिख्या दा नितीज्जा पैस्टि दा इंस्ट्रा प्रिख्या अपनी इलिजिबिल्टी लिए खुद विरिफाइ करना है वैसे विरिफकेशन जदो तौड़ी सीथ अलोट हो गया उसरे विच्छ भी कुछ इस तरह दी इंस्ट्रक्शन दिगहाई है पंजाबी विच पढ़ सकते हो जो सिर्फ एही है कि जो बीएड़ दाखला है यूनिवर्स्टी एंसिटी ओधे द्वारा जड़े रूल बनने उस दे मताबक ही होएगा यूनिवर्स्टी यह जड़ी हैं विछ तुसी दाखला लाएं जा रहे हो उना दे नाम है तीज्जे तो तो अड़ा मेन शुरू संभावना है लेकिन जल्दी यूनिवर्स्टी यह रद नहीं कर दी पिछली वार भी डेट एक्सेंड ओं दी रहे सी लेकिन इसे दिन ही एक्जाम होई आसी सो एक्जाम दा समा जड़ा है पिछले इंस्रक्शन जवी तो अड़े ते कार्टे जड़ा लिख्या है उसनू सम पेपर विच एक सो पजा कॉश्चन जब मार्क्स होंगे, MCQ कॉश्चन ते A, B, C, D, E पार्ट होंगे, मेरे खेलो स्ट्रक्चर तुसे समझ दहीं होगे, कि एक तोड़ा जन्रल अवेरनेस दा है, मेंटल एबिलिटी दा है, तोड़ा टीचिंग पोटेंशल दा है, 10-15% मार्क्स, 10-15% नहीं तो 10-15 मार्क्स तुसी किस तरह लाए सकते हो, सो इस दा मतलब है कि सारे कॉश्चन करके आने हैं, कोई कॉश्चन चढ़के नहीं हाना, ओ कॉश्चन किद्दा करने हैं, इस दा थोड़ा जा, reasoning based तरिका तो अनुदस्तांगा, अच्छा, इत्थे लिखिया है, admit card जेडी तो अडे instruction है, ओ ही रखनी है, उत्थे मेरे खिल time, इत्थे लिखिया है कि पजा, मिंट पहला आ जाना चाहिदा है, मैं दबारा दस्रेया है, ये prospectus है, पुराने छपे हुन देहन, admit card वाली जेडी है, ओ time तुसी लेके चलना है, ये time नहीं लेके चल तुसी उस तो पहला पहुंचना होगा, मेरे खिल उस विच समा दस्रेया गया है, कि किनी देर पहला पहुंचना है, उस तो बाद allow नहीं किता जाएगा, लिखिया भी हो है, कि साध्डे 10 तो बाद कुसे भी candidate नो allow नहीं किता जाएगा, लेकिन तो अड़े admit card ते 17 लिखिया admit card ते ओ समा सवादास लिख्या होया है, medium के रहा होएगा, English ते पंजाबी विच होएगा, Hindi पहला हुंदा सी, एक साल तो पहला हुन, Hindi नहीं हुंदा, हाँ, language पंजाबी पंजाबी चोएगी, language English, English चोएगी, बाकी ते इन पर पर जड़े है, ओ, bilingual होणगे, मेरे कुल सेट प्यावी है, मिल गया है, मिलदाने सी सेट, हाना, ते ए देखो, के इस तरफ जवे English है, हाना, इस तरफ पंजाबी है, नालना, तो नहीं नीचे आ, देखो, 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 द वो तुसे इक्केते ही देने हैं special arrangement for हाँ जे कोई विद्यार्थी disabled है challenged है ते उन उसनु राइटर अलग तो मिलेगा वो लेके आणगे वो केड़े केड़े हो सकते ने जेड़े अखा तो जेड़े challenged ने दूसरा है जे किसे दे हाथ ते चोट लगी है खबे चा सज्जे हाथ त मतलब कि ओ लिख नहीं सकता तीसरा है कि कोई temporary disability है राइटिंग दी due to fracture accident होया है इस तरह दा कुछ भी shoulder ते है आम ते है लिखन विच आसमर्थ है ता उसनु असिस्टेंट मिलेगा ओ एथ लिख्या नहीं है कि ओ खुद ही मेरे ख्याल लियाना पाएगा उस लही डिरेक्शन दिती गई है कि उमिदार ने किसे medical college जित्थों कोई medical college नहीं है medical college जो तुसी टेस्ट करवा के verify करके लिया आना है कि तुसी लिखन तो असमर्थ हो इसलिए तो अनु असिस्टेंट चाहिदा है जेकर नहीं है तो अडे नेडे medical college तो अडे जिले वेच ता chief medical officer लिख्या है English with chief medical officer of district उता हुंदा है उस तो फिर तुसी certificate लेके आना है कि उमीदवार अस्थाई असमर्था कारण अपनिया उत्तर पुस्त का लिखन विच असमर्थ है ओही गल है इना विद्यार्थिया नो जेडे के जेना नो एक्स राइटर मिलना है बिलाइंड ने उना नो 50 minute जानगे मैं समझता सी के इंपॉर्टन नहीं है एक कोमेंट आया जिस विच उनने क्या के सर तुसी बोल के पड़ाया करो असी चार साथी हां तो आड़े वीडियो देख दें हां ते असी चारों देख नहीं सकते I am very sorry candidates shall require the answer question only हां बहुत ज्यादा जरूरी है सब तो आते ओमर शीट देश लेक पनना ते दितियांगे यह हदायता उनसार उदेश परदान किता गया ओमर शीट ते ही सवालान दे जवाब देन दी लोड होएगी instruction तो अनुपता होन यह चाही दिया हन थोड़ा जा मैं एद असना के एक question booklet इस तरह तो अनु मिलेगी खास तरते तो मिद्वार जिना ने हना एक question तोड़े लिखे होनगे प्रशन इते लिखे होनगे प्रशन पंजाबी ते हिंदी विच लिखे होनगे order विच होनगे तोड़ा set होएगा set B है यह देखो जिने set B है ना ए मैं अलग तो वीडियो दास दाहां कि जिदे विच तो अनु मर श उसी देखके जिमें ए विद्यार्थी ने अच्छी तरह देखो पिछले साल दा पिपर है इते विद्यार्थी ने एदे टिक लगाए होई है कि ए वाला मेरा answer ठीक है हाना ए अप्रोच है कि पहला एते टिक लगा लेंदे हैं फिर OMR ते लगा लेंदे हैं चार अप्रोच अगे जाके डिसकस करदा हां पहला इते सिर्फ यह देख लिए कि instruction की है फॉर एक्जांपल तो अडिको ए बुकलट है तो नाल OMR शीट मिली हुई है कित थे OMR शीट इंस्ट्रक्शन की है कि ए तो पहला तुसी अपना question पढ़ दे हो option देती है तो अनुज़डा best question लगदा answer लगदा है best option लगदा है right option लगदा है ओ सुनू तुसी एथे जिमें मर्जी टिक करी जो पर answer sheet जद तक तुसी एथे टिक नहीं किता ओ नहीं तो अड़ा evaluate नहीं होएगी for example इत्थे B सही answer मैं लेके चल रहे हैं पहला question है तो ओसदा इत्थे B मान लोग यह मेरे को वह मैं शीट है जिस्ते एक दो तेन चार लिख्या है हाना हो सक्दा है एक दो तेन चार भी हो बे लेकिन A B C D इस तरह भी हो सक्दा है दोनी option लेके चलना है जह एक दो तेन चार है इस थे भी एक दो तेन चार होएगा और एत्थे भी एक दो तेन चार होएगा जह एत्थे A B C D है तो इत्थे B B C D है फर एक्जमपल मैं A जड़ी है पर दत्ती है इसनो तो A OMR शीट जड़ी पर होगे ओ तो अडिगिनी जाएगी अधर्वाइज एत्थे टिक किते है तो कोई माक्स ना मिले गया ना कट्टे आ जाएगा नेक्स्ट एक होर इंस्ट्रक्शन ना लिए अगे दित्ती गई है कि एक वे ले एक कोक्शन है फॉर एक्जमपल तिन दा जड़ा आंसर है तुसी देना चांदे हो A तुसी D लगाया है जा चार लगाया है इसनों फिल कर द दिता है बात चुतानों लगा है कि यार एदा D नहीं है एदा A है सो तुसी A वी फिल कर दिता है जेही सूरत विच इस दा कोई आंसर ने मिलेगा तुसी चारा आप्शन चो एक ही बबल नो पूरी तरह ना फिल करना है एस समस्या तो किमें बचा जा सकता है उस वीडियो च से दस नहां कि यहां इस तो बचा जा सकता है कि हां जी जी मेरा गलत कोश्चन सी है में चेंज करना चौना है कि में हो सकता है उदे लिसा अनू पैंसल दा प्रयोग करना पएगा अप्रोच डिफरेंट होएगी सो जो भी इंस्ट्रक्शन ने तो अनू एड्मिट कारते दि नहां ABCD जेवें पर पिछे दस के आया है हां ओनली वन आफ अ दी बबल मार्ट ए और बी और सी और डी अगेंस्ट दा रेलेवेंट कोश्चन जो में पिछे दस के आया हां ब्लैक बाल पैन ओनली हां यह अगे भी जाके दस दिनने हां इंपोर्टन है एगल में पिछे दस यहां इते इंस्ट्रक्शन बाद विचाई है अच्छा के तुसी एक बबल ही चारा जो एक बबल ही फिल करना है तो OMR sheet is designed for computer evaluation ए वखरे वीडियो चे दस दंगा के में ए प्रोसेस सुनदा है तो तुसी OMR sheet नो एस तरह band नहीं कर सकते, mode नहीं सकते, damage नहीं कर सकते, किसे पारते थे extra नहीं लिख सकते, rough work नहीं कर सकते, ओ अगे जाके आवी जाएगा सो एस गल्दा त्यान रखना है कि तहां ही तो अडिसाही मुलंकन होएगा, तुसी marking जेडी करनी है, बेशेक एथे में कोई नीला कलर सी, उस option विच जड़ा है, मैं वर्तदा है, note 5 है, जो वर्तदा note 5 है, जो blue ही आ रहा है, तुसी लेकिन जड़ा कलर है, pen है, ओ black वर्तना ह एथे clearly दस्या गया है, instruction है area, black pen only, एथे बाल जरूर लिख लिख लियो, जदो मैं pen बारे होनी दस्तांगा, एक वीडियो आएगी, ओधे विच यह चीजां clear कर दती है, जान गया, केडा best pen है, यह भी दस देता जाएगा, और pen किनने लेके जाने, केडे लेके जाने ओवी द बैटर और नंबर, इंसाइड इन, not visible, यह दिखो, जवाब नोले, सिर्फ काले pen दा ही वर्तो करो, शेडिंग काफी गूडी, काफी गूडी दा, मतलब यह ना ले लियो, के दबाई जामा, और विच शेक हो ली कर दमा, मतलब काफी गूडी के बस, जिनना ओ पैन मैं दस्त पर नंबर दिखाई ना देन, इसनों देख लो, for example, यह है, जि मैं इस तरह पर दा हाँ, आदे क्यों, ठीक है, एक मैं आप रहा है, पूरा, ठीक है, इसके लिए थोड़ी सिखनी पहनी है, मैं तो नों अपने टेली ग्राम ते एपेज भी दिनना हाँ, तो उसी प्रैक्ट इस जरूर कर लो, सो एदे ते एदे विच फरक है, हुना एक काली-काली चे इदा भी हो सकता है, आ देखो, एदे विच कारों विच्चो दिखदा है, कि तिन दी इमेज दिख दिया, ओकें दे जिड़ा अखर विच लिख्या है, ओ दिखाई ना दबे, एन्नी गुडी तर इसनों कलर कर देना है, और मैं गलती की किती है, कि मैं इते दो कलर कर दते है, इसना कोई मार्क्स नहीं मिलना, सो एक जड़ा राइट अंसर लगदा है, सिर्फ ओ ही करना है, और पूरा करना है, और उसनों किस तरहां तरीके, तिन तरीके या ये बबल फिल करना है, उस तरह फिल कर देना है एकल रुपीट किती गई है कि हर एक स्वाला ने ABCD चार रूप होंगे लेबल लगे होंगे चारा विकल्पां विच्चों सिर्फ एक नू जेनू तुसी सोच देओ कि सब तो वदिया उत्तर है राइट आंसर है उस नो हालत विच्च वापस करनी है इन विजी लेटर नो जां सेंटर सुप्रिटेंडन नो जेड़े वी ओथे टीचर हाजर ने वन एक लिख्या है कि बेशक तुसी कोई क्वेश्चन नहीं किता फिर वी ओ ओम आर शीट तुसी देखे जानी है नेक्स्ट है कैलकूलेटर किसे तरह डाकैलकूलेटर तुसी लाके नहीं जा सकते तुसी अब ऑग्रचामीनेशन सेंटर नो लीव नहीं कर सकते उस तो बाहर नहीं जा सकते जद तक टाइम पूरा नहीं हो जन्दा तो अन्दर ही बैठना पढ़ेगा नेक्स्ट है कि rough work लेई जिड़ा है मोटा कम जेकर rough work जिड़ा है उसने थे मोटा कम हो गया rough work जे कोई हो वे था केवल प्रशन पुस्त का विच प्रदान किती की जगा विच ही किता जावे अते होर किते नहीं किसे भी हालत विच उमर उत्ते पत्तरी उत्ते कोई rough work ना किता जावे ए जो है last उत्ते ते आनल देखो ए रफ वरक ली इस तरह दानो ए पिछली ही है देखो rough work ली सिर्फ ए ही पेज मिलिया है तुसी पुछते सी rough work मिलिगा इसलिए इन्हों बड़े ए मेंटल अबिलिटी ली और आम तौरते यूज हुंदा है सो एही मिलना है इस तो इलावा हाँ तुसी एदे एदे किसे कॉर्नर दे इते लिख सकते हो कोई डरंदी लोड नहीं है इस इते लिख सकते हो लेकिन तुसी OMR sheet ते किते भी लिख नहीं सकते ओस दी साइड ते इते किते अपना तार में चिन नहीं बना ना कोई अडंटिटी नहीं लगाने सिर्फ जो बबल दिते गए ने पूरी किस तरह फिल करनी है मैं बाद विच दसना हाँ ओ अलग तो वीडियो होएगा अच्छा कोई भी विद्यार थी जो टेली कम्मुनिकेशन एक्विप्मेंट जमें पेजर के सेलर फोन वायरलेस सेट ब्लूटूथ डिवाइस कोई भी मॉबाइल फोन हना इस तरह ना कोई भी अंदर नाल प्रिख्या हाल विच लेके नहीं जाया जा सकता है जेकर फड़ेया जानदा है तो उसता कैंडिडेट्च चा भी अयोग उनुक रार दता जाएगा कैंडिडेट्च रद हो जाएगा और अग्जाम तो बार कर दता जाएगा ये तो उनुकल क्लियर होएगी स्टेशनरी तो अड़ी आपनी होएगी इसते में होने एक वीडियो कर देना है चेक लिस्ट थे चेक लिस्ट विच लंबी लिस्ट है तुसी देख लेना कि तो अनू उस चो केड़ी चीज दी ज़रूरत है जो हर हाल चले जानी ओ वी दस दिन ना है एक दिन पहला ओ त्यार कर लेनी है होने एदे विच्ट स्टेशनरी जेदे विच्ट है बेशिक तुसी इना ने लिखिया है इना ने देखो प्रॉस्पेक्ट ची लिखिया है आइटम सच एज बलायक जैल पैन जैल पैन नहीं लेके चाहिदा ले जाना ले जाओ बैसे नहीं चाहिदा यूज नहीं करना बॉर्वाइंग मेटीरियल इनसाइड टेस्ट सेंटर किसे होर को फटना है मैं पैनल ले लवाँ वो पिपर कर दे समय अलाओ नहीं है इसलिए मैं दस दिन आओ उसे बारे वीडियो तो अच्छी तरह सो यह स्टिकली प्रोहिबिटेड है किसे भी हालत विच री एवैलुएशन नहीं होईगी री चेकिंग नहीं होईगी री असेस्मेंट होईगी जो दो जी फॉर्मेटिव तो समय पढ़ दे सी फॉर्मेटिव असेस्मेंट चाहिए होंदा है कि तुसी री एवैलुएट री चेकिंग कर दे हो रोज कर दे हो टीचर करके दिन दा है फिर चेंज कर दे हां इतने कोई चेंज पॉसिबल नहीं है सम्मेटिव एवैलुएशन है क्वेश्चन बढ़ना चाहिदा आना चाहिदा है कि मुढ मुलांकन नहीं होएगा सो अन्तम फैसला जो भी उनिवस्टीदा है जो पेपर चेक करना ओही होएगा ओके नेक्स्ट है कि in no case objective type question paper candidate must ensure that the answer to to the question are attempted on specific prescribed OMR sheet only no answer attempt on the question booklet कोई भी answer किता होया उस दी evaluation नहीं किती जाएगी only those questions answered on the OMR sheet shall be taken into account जेड़े तुसी OMR तो करोगे पहला में गलना 10 आया है सो ये instruction से जेड़ी है युनिवस्टी वालो दितियां गया है हम इस तो इलावा checklist है OMR sheet pen किस तरह है अप्रोचिस किये OMR sheet नो best KD रहेगी नाल एदस द्यांगा और बाकी guess work ते है वो एक कदे दिन विचे जल्दी ही है वीडियो बाकी सारे आजान देने थेंक यू डॉक्टर तीरे सिंग learn to actualize